नमस्ते, मेरा नाम डेविड है और आप The Lallantop देख रहे हैं। सरकार ने file sharing website WeTransfer पर बैन लगा दिया है। Mumbai Mirror की रिपोर्ट के मुताबिक दूरसंचार विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। इसी रिपोर्ट के अनुसार WeTransfer को बंद करने की वजह नेशनल और पब्लिक इंटरेस्ट बताया गया है, यानी देश के हित में फैसला लिया गया है। Mumbai Mirror ने लिखा है कि दूरसंचार मंत्रालय ने 18 मई को इस बारे में पत्र लिखा। पत्र इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों को भेजा गया। इसमें 3 URL यानी वेबसाइटों के पतों को बैन करने को कहा गया। इनमें से पहले 2 URL WeTransfer से जुड़े थे, वहीं तीसरा URL WeTransfer website का था। सरकार के आदेश के अनुसार इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों ने WeTransfer पर बैन लगा दिया है। हालांकि सरकार की ओर से यह स्पष्ट नहीं किया गया कि वेबसाइट को लेकर आपत्ति क्या थी। यह भी नहीं बताया कि किस तरह की फाइल के शेयर होने के चलते बैन लगाया गया। कंपनी की साइट पर 3 दिन पहले लिखा है कि इस समय भारत में WeTransfer उपलब्ध नहीं है। ऐसा लगता है कि इसे ब्लॉक किया गया है। ब्लॉक किए जाने की वजह का पता लगाया जा रहा है, इसे ठीक करने की कोशिश की जा रही है। पिछले कई दिनों से कई यूजर WeTransfer से फाइल न जाने की शिकायत कर रहे हैं। ऐसे ही एक यूजर को WeTransfer ने जवाब भी दिया, कहा, हमें ऐसी खबरें मिली हैं कि भारत में WeTransfer को आंशिक रूप से ब्लॉक किया जा रहा है। हमारी टीम मामले की जांच कर रही है। उम्मीद है कि हमें जल्द ही ज्यादा जानकारी मिलेगी। इस बीच बेहतर यही होगा कि हमारी साइट चलाने के लिए VPN service का इस्तेमाल किया जाए। सब्र रखने के लिए शुक्रिया। क्या है WeTransfer? WeTransfer file share करने की लोकप्रिय वेबसाइटों में से एक है। यह नीदरलैंड की कंपनी है। पूरी दुनिया में इसके करीब 5 करोड़ यूजर हैं। इस पर हर महीने करोड़ों फाइलें ट्रांसफर होती हैं। लॉकडाउन के चलते घर बैठे काम करने वाले लोगों के लिए यह साइट काफी उपयोगी है। WeTransfer का इस्तेमाल करना काफी आसान होता है। इसे यूज करने के लिए अकाउंट बनाने की भी जरूरत नहीं होती है। इस पर एक बार में कोई भी व्यक्ति 2 GB तक की फाइल भेज सकता है। फाइल मांगने वाले को मेल पर फाइलों का लिंक मिलता है। पैसे देकर इस वेबसाइट के जरिए 2 GB से बड़ी फाइल भी भेजी जा सकती है। हालांकि WeTransfer पहली ऐसी साइट नहीं है जिसे भारत सरकार ने बैन किया। इससे पहले साल 2011 मेगा अपलोड नाम की साइट पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया था। यह कदम इस साइट के जरिए पायरेटेड फिल्में शेयर किए जाने के बाद उठाया गया था। ये Story की थी हमारे साथी शक्ति ने। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अब तक आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए। Thank you.
The Lallantop मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियंस बदलने वाली वेबसाइट। यूट्यूब और फेसबुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है ऐप की। लल्लन टॉप ऐप जो लॉन्च होते ही कुछ ही घंटों में बन गया था नंबर 1।
प्ले स्टोर से एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल कीजिए और जुड़े रहिए लल्लनटॉप खबरों से। अब एक ही जगह पर मिलेंगे पॉलिटिकल किस्से, लल्लनटॉप शो, चुनावी कवरेज, पड़ताल और आसान भाषा में। पाइए लल्लनटॉप की वीडियो सबसे पहले फेसबुक और यूट्यूब से भी पहले। खबरें और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन। बड़ी खबर हो या फिर हो किस्से, सब आपके फेवरेट सेक्शन आपको हैं बताने। इतना ही नहीं, क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए। आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और The Lallantop app install कीजिए।